अपनी तुलना दूसरों से न करें एक बार की बात है किसी जंगल में एक कौवा रहता था वो बहुत ही खुश था क्योंकि उसकी ज्यादा इच्छाएं नहीं थी वह अपनी जिंदगी से संतुष्ट था लेकिन एक बार उसने जंगल में किसी हंस को देख लिया और उसे जंगल में औरों से बहुत सफेद और सुन्दर है इसलिए यह तो बहुत खुश रहता होगा कोवा हंस के पास गया और पूछा भाई तुम इतने सुन्दर हो इसलिए तुम बहुत खुश होगे। इस पर हंस ने जवाब दिया, हाँ मैं पहले बहुत खुश रहता था, जब तक मैंने तोते को नहीं देखा था, उसे देखने के बाद से लगता है कि तोता धरती का सबसे सुन्दर प्राणी है, हम दोनों के शरीर का तो एक ही रंग है लेकिन तोते के शरीर पर दो दो रंग ह उसके गले में लाल रंग का घेरा और वो सूर्ख हरे रंग का था, सच में वो बेहत खुबसूरत था, अब कोवे ने सोचा कि हंस तोते को सबसे सुन्दर बता रहा है, तो फिर उसे देखना होगा, कोवा तोते के पास गया और पूछा, भाई तुम दो-दो रंग पाकर ब मोर के शरीर पर तो कई तरह के रंग है, अब कोवे ने सोचा सबसे ज्यादा खुश कौन है, यह तो मैं पता करके ही रहूंगा, इसलिए अब मोर से मिलना ही पड़ेगा, कोवे ने मोर को जंगल में ढूंदा लेकिन उसे पूरे जंगल में एक भी मोर नहीं मिला और मोर को ढूंदते ढूंदते वह चिडिया घर में पहुच गया, तो देखा मोर को देखने बहुत से लोग आये हुए हैं, और उसके आसपास अच्छी खासी भीड है, सब लोगों के जाने के बाद कोवे ने मोर से पूछा, भाई तुम दुनिया के सबसे सुन्दर जीव हो और रं अगर सुन्दर हूँ, तो भी क्या फर्क पड़ता है? मुझे लोग इस चिडिया घर में कैद करके रखते हैं, लेकिन तुम्हें तो कोई चिडिया घर में कैद करके नहीं रखता और तुम जहां चाहो अपनी मर्जी से घूम फिर सकते हो, इसलिए दुनिया के सबसे संतु और खुश जीव तो तुम्हें होना चाहिए, क्योंकि तुम आजाद रहते हो, कौवा हैरान रह गया, क्योंकि उसके जीवन की एहमियत कोई दूसरा बता गया। समझ कर खुश नहीं होते, लेकिन दूसरों की छोटी वुशी भी हमें बड़ी लगती है, जबकि हम अपनी बड़ी खुशियों को इगनोर कर देते हैं।